नमस्ते विद्याति मीत्रों हुँ चोहन साय द्यावत्सले कन्या सलाम आपनू हादिक स्वागत करूँचू आजे आपने धोरांत्राण विशेहिंदी मां 28 गंदगी के रोगों की जल एले गंदगी रोगों नू मूर छे इना विशे समझी सू आनन्द आदर्स विद्या थी है वह हर रोज नान करता है एले आनन्द एक आदर्स विद्या थी चे ते दरोज नान करे चे उससे चमणी के रोग नहीं होते एले तेने चमणी ना रोगों नती थाता वह सप्ता में एक बार नाखों काटता है एटले के ते अठवाडिया में एक वार नाख कापे छे अनन्दी में थुकती है यह गंदी आदत है एले कि आनन्दी जमीन उपर थुके छे आ एक घंदी टेव छे रामु घर का खुडा इधर उधर फेकता है एले कि रामु पत्रों अहीं आने त्यां फेकती दे छे इससे चारो और गंदगी होती है तेना लालू को देखो उसकी बाल्टी भर गई है एले के लालू ने जू तेनी पाण नी डोल भराई गई छे पर वह नल बंद नहीं करता पर तेनण बंद करतू नति डुला हुआ पाणी इधर उधर जमा होगा एक पाणी अहीं आने त्या एकठो थसे पानी के कारण मच्छर पैदा होंगे येले के पाणीना करणे मच्छरो जनम से मच्छर के कारण बिमारिया फेलेंगे ले मच्छना कारने रोगों फेला से स्वाद है खाली जगों में योगे सब्दल लिखो खाली जग्या में योगे सब्दल को एक आनन्द खाली जग्या सनान करता है तो हर रोज दूसरी, हरोज खाली जागिया करने से चमडी के रोग नहीं होते तो स्नान तीसरी, रामू घर का कुड़ा खाली जागिया फेकता है तो इधर उदर चोथी, रोशन, खाली जागिया दोकर ही हाथ, खाना खाती है तो हाथ पांचवे, आनन्दी मेदान में थुकती है, यह खाली जागिया आदत है तो गंदी लालू बाल्टी भर जाने पर भी नल, खाली जागिया नहीं करता तो बंद